सब्सक्राइब करें तंदुरुष जीवन चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे नमस्कार दोस्तों तंदुरुष जीवन यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के वीडियो में गर्बस्त शिशू के हलचल के बारे बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के कौन से हफ़ते आप शिशू की हलचल को महसूस कर सकती है कौन से हफ़ते शिशू की गतिविदियां बढ़ जाती हैं और कौन से हफ़ते कम हो जाती हैं और कब आपको शिशू का हलना डूलना ज़्यादा महसूस होता है दोस्तो अगर कोई महला पहली बार माबन रही है यानि कि उसकी ये फर्स्ट प्रेगनेंसी है तो उसे शिशू की हलचल पहली बार शायद प्रेगनेंसी के 18-20 हफतों के बीच महसूस होगी और ये हलचल उसे पेट में गैस की तरह महसूस हो सकती है और शायद उस समय वे ये ना जान पाए कि ये उसके शिशू की हलचल है जबकि जो महला दूसरी बार गरवती होती है उसे शिशू की हलचल कुछ पहले ही महसूस होने लगती है यानि कि दूसरी बार गरवती होने वाली महला को तो ये हलचल प्रेगनेंसी के 16-18 हफतों के बीच ही महसूस होने लगती है कहने का मतलब ये है कि पहली बार माँ बनने वाली महलाओं की तुलना में दूसरी बार माँ बनने वाली महलाओं शिशू की हलचल आसानी से महसूस कर पाती है क्योंकि दोस्तों वे शिशु के हिलने डुलने के एहसास और उसकी हलचल को पहले भी महसूस कर चुकी होती है ज्यादातर महलाओं को प्रेगनेंसी के 20 हफ़ते के आसपा शिशु की हलचल महसूस होती है और 24 हफ़ते के बाद प्रेगनेंट महला बेबी किक यानि की शिशु के लात मारने के एहसास को महसूस कर सकती है ऐसा नहीं है कि प्रेगनेंट महला हर बार शिशु की हलचल महसूस करे क्योंकि अधिकतर शिशू गरवती महला के सोने के दौरान ज्यादा हल चल करते हैं ज्यादातर प्रेगनेंट महलाओं को बेबी किक का एहसास प्रेगनेंशी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान होता है और pregnancy के 26 हफ़ते तक महला को शिशू की हिचगिया भी महसूस हो सकती है दोस्तो अगर किसी महला को pregnancy के 24 हफ़ते तक शिशू की कोई हलचल महसूस ना हो तो ऐसी स्थिरी में वह डॉक्टर से संपर्ख करें ऐसे ही में डॉक्टर आपकी जाँच करेंगे और शिशू की हलचल ना होने के कान का पता लगाएंगे डॉक्टर अल्टरा साउंड करके शिशू की गत्विदियों पर नजर रख सकते हैं दोस्तो वैसे आपको बता देना चाता हूँ कि गरम में शिशू प्रेगनेंसी के साथ से आठ हफ़ते के बीच नॉर्मल गत्विदियां शुरू कर देता है प्रेगनेंसी के नौवे हफ़ते के आसपा शिशू हिचकी लेना शुरू कर सकता है अपनी बाजू वा टांग हिला सकता है दसवे हफ़ते में अपना सिर जुका और घुमा सकता है ग्यारवे हफ़ते में शिशु जमहाई ले सकता है लेकिन तब आप उसकी हलचल महसूस नहीं कर पाती क्योंकि उस समय शिशु काफी छोटा होता है और उसकी गतिविदियों को पहचान पाना मुश्किल होता है लेकिन प्रेगनेंसी के अठारवे हफ़ते के बाद उसकी हलचल धीरे धीरे इतनी मजबूत हो जाती है कि महला उसे महसूस करने लगती है दोस्तों प्रेगनेंसी की शुरुआत में शिशु की हलचल का ऐसास कम होता है लेकिन प्रेगनेंसी की स्टेज बढ़ने के साथ ही शिशु की हलचल भी बढ़ती जाती है प्रिग्नेंसी के 20-24 हफ़ते के दौरान शिशु की गतिविदियां धीरे धीरे बढ़ने लगती है 24-28 हफ़ते के दौरान आप अपने शिशु की हिचकियां भी महसूस कर सकती है इस दौरान शिशु जब हिचकियां लेगा तो आपको धक्का लगने जैसा महसूस हो सकता है प्रेगनेंसी के 29 से 35 हफते के आसपा शिशु की हलचल छोटी मगर अधिक स्पष्ट रूप से आपको महसूस होगी क्योंकि इस दौरान शिशु के बढ़ने से गरम में उसके लिए जगहा कम पढ़ने लगती है दोस्तो प्रेगनेंसी के 32 से 35 हफते के दौरान आपको शिशु की हलचल तेज महसूस होगी लेकिन शिशु की गतिविदियां धीरे धीरे कम होती जाएंगी क्योंकि जैसा कि आप सब जानते हैं कि शिशु गरम में एमनियोटिक फ्लूड यानि की पानी की थैली में घूमता है लेकिन इस दौरान शिशु का आकार बढ़ जाता है और अब उसके पास ज़्यादा घूमने के लिए जगहा नहीं होती इसलिए इस दौरान उसकी गत्वीडियों की संख्या धीरे धीरे आपको कम होती महसूस होगी लेकिन शिशु जो भी हलचल करेगा वह आपको काफी तेज महसूस होगी दोस्तों प्रेगनेंसी के 36 हफ़ते तक शिशु सर के बन नीचे की और जनम से पहले की मुद्रा में आ जाता है और इस दौरान आप शिशु के हाथ और पाउं की तेज हरकत को महसूस करेंगी इस दौरान प्रेगनेंट महला को बेबी किक से दर्द भी महसूस हो सकता है प्रेगनेंसी के 36 से लेकर 40 में हफ़ते के बीच शिशु काफी बड़ा हो जाता है और अब वह ज्यादा नहीं पल्टेगा इस दौरान प्रेगनेंट महला अपनी पसलियों के नीचे किसी भी तरफ शिशु के पाउं की किक को महसूस कर सकती है और इस दौरान शिशु महला की शरोणी में दबाव डालता है दोस्तों गरवस्त शिशु बाहर की गतिविदियों पर अपनी प्रतिक्रिया देता है बाहर क्या आवाज आ रही है प्रेगनेंट महला क्या खा रही है इन सब ही पर शिशु हल चल के जरिये प्रतिक्रिया देता है प्रेगनेंसी के 20 हफते में शिशु हलकी धवनिया सुन सकता है जैसे जैसे प्रेगनेंसी की स्टेज बढ़ती है शिशु तेज आवाज भी सुनने लगता है गरवती महला जो भी भोजन खाती है वे एमनोर्टिक फ्लूड की वज़ा से शिशु को उसका स्वाद मिल जाता है स्वाद पसंद आने या ना पसंद आने पर शिशु प्रतिक्रिया देता है आपके लेटनी की पोजिशन भी शिशु की हलचल को प्रभावित करती है और जब प्रेडनेंड महला बाई करवट लेटती है तो उस समय शिशू की हलचल ज्यादा होती है और दोस्तों ऐसा बलड स्प्लाई बढ़ने के कारण होता है शिशू की हलचल इस बात का भी प्रमान होती है कि गरब में वैस्वस्थ है और उसका विकास अच्छे ढंग से हो रहा है ऐसा नहीं है कि शिशू हर बार ही हरकत या गतिविदियां करे तो ऐसे में चिम्ता करने की कोई बात नहीं है कई बार शिशू सोया होता है या आराम कर रहा होता है तो इस दरान उसकी हरकत महसूस नहीं होती दोस्तों जैसा कि मैंने पहले बताया कि प्रेगनेंसी के आखरी दिनों में शिशू की गतिविदियां कम हो जाती है जब बच्चा पूरी तरह से विक्सित हो जाता है तो उसे गरब में किक मारने की जगह नहीं मिल पाती और अगर प्लेजेंटा आगे की तरफ आ जाए तो भी इससे शिशू की हलचल कम हो सकती है लेकिन ये नॉर्मल है और इसमें घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि दिन में महलाईं ज्यादा व्यस होती है और उन्हें बच्चे की हलचल ज्यादा महसूस नहीं हुपाती लेकिन जब रात के समय आराम कर रही होती है तो शिशू शान्ती के महौल में स्क्रिया होने लगता है और लात मारता है और इस समय महला उसकी हलचल को अच्छी तरह महसूस कर सकती है शिशू की गती शीलता को सबजने के लिए दोस्तों आप कुछ तरीके भी आजमा सकती है ऐसे में प्रेग्डन महला करवट के बल लेट जाए और अपने पेट के नीचे सहारे के लिए तक्या वगरा लगा ले और कुछ घंटों तक ध्यान दे इस दोरान उसे अलग अलग कम से कम दस हलचल महसूस होनी चाहिए अगर उसे लगे की बच्चा गरम में हलचल कम कर रहा है तो ऐसे में मैं घबराई नहीं आराम से बैठे और शांत हो जाए कुछ मीठा और ज्यादा ठंडा लिक्विड जूस वगरा पिए और अपने पैरों को उपर करे ठंडे और मीठे एहसास से शिशू हलचल शुरू कर सकता है और ऐसा करने से शिशू हिचकी या लात मानने की हलचल कर सकता है तेज शोर करें लाओड म्यूजिक बजाएं और देखें की शिशू कोई परतिकरिया करता है या नहीं और दोस्तों अब बात करेंगे कि आपको किस स्थिती में डॉक्टर के पास जाना चाहिए अगर प्रेगनेंसी के 24 हफते तक शिशू की कोई हलचल महसूस ना हो तो ऐसे में आवश्या डॉक्टर से संपर्क करें जैसा कि मैंने पहले बताया कि प्रेगनेंसी के 32 हफतों के बाद शिशू के पास ज्यादा हिलने डुलने के लिए जगा नहीं होती इसलिए हो सकता है उसकी गतिविदियों में थोड़ी कमी आए मगर यदि शिशू की रोज मर्रा की हलचलों में कोई बदलाव नज़र आए तो अपने डॉक्टर से बात करें अगर आपको लगे की शिशू की हलचल करने की प्रिकरिया कम हो रही है अगर शिशू बहुत देर तक कोई गतिविदिया ना करे अगर आपके दो घंटे तक करवट लेकर लेटे रहने से भी शिशू की हलचल महसूस ना हो रही हो और आपका शिशू तेज आवाज शोर या किसी तरह के उकसाने पर भी कोई प्रितिकरिया ना कर रहा हो या फिर शिशू की गतिविदियों में बहुत कमी आ गई हो या शिशू का हिलना डुलना आपको कम लगे या फिर आपको किसी प्रकार का भी कोई असमंजस है तो ऐसी स्ती में आप डॉक्टर को दिखाएं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और वीडियो देखने के लिए आपका